आप सुपर कंसर्ट क्लासेज में स्वागत थे और आसा करता हूं कि आप लोगों का जो एक्जाम में बहुत ही अच्छतर किसी पार हो गया है पार किसी प्रसुकिषल में स्वागत आप थे यह क्मास नवर्क्राइब की शेया खरणाहे चाहें यानि कि passing marks क्या है यहां पर आम लोग ए टूजड हर एक चीज के उबर discuss करेंगे तो आप लोग वीडियो पर complete बने रहें और अगर आप लोग हमारी चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब करने के साथ साथ बेल क्राइएं को प्रिस कर लिजिए तो चलो मेरा छोर्ष को नंबर हो तो कित्ना अधैर आने साथ आप लोग फ्रस्ट के उंगे अधो यहां पर हम लोग और हम को लोगोगहाइक करना прburden कर ना आप लोगों को 33% नमबर लेकर आना है अभी आम लोग नमबर की उपर भी डिसकस करेंगे अभी तो फिलहाल में आपको परतिसत बता रहा हूं लेकिन एकक करके हर एक चीज की उपर डिसकस करेंगे इसलिए आप लोग वीडियो पर से लेकर 299 नमबर तक लाता था बात समझ में है अगर कोई बच्चा 235 नमबर लेकर Crunch शृन लाता जाएगा नगी उने के लिए कम से कम 30 na चाहिए और और तीनसे नमबर से ज्यादा होगा में बी कोई दिकत नहीं है देखिए कुछ दिनों से मतलब कुछ सालों से अगर अक्चोल में बोला जाए तो एक कभी रूल आया है grace marking का तो पाँच नमबर दिया जाता है grace mark ठीक है जो grace marks जो होता है 5 number तक दिया जाता है मान के चले कोई बच्चा है वह स्क्फेण डिवीजन होने के लिए सेग वने के लिए कोई बच्चा है अगर मानी चले 222 नंबर लेकर आता है बस सक्फेण डिविजन होने के लिए कितना निमर चाहिए अगर कोई बच्चा और मान की चलिए इसको फष डίविजन होने के लिए 300 नंबर चाहिए 200 नंबर अभी कम है तो इसको दो जाएगा ग्रेसर मार्क जिसको हम लोग बोलेंगे तो पाँच नंबर तक दिया pill 선택 है grace mark याज रखिएगा grace mark कितना नंबर तक दिया जाता है पांच नंबर तक मैं पांच नंबर अगर आपका कम आ रहा है किसी भी चीज़ को हासिल करने में चाहे सकेंड डिविजन हो तो भाई आपको पांच नंबर यहां पर grace मार्किंग दिया जाएगा तो यह तो बात हो गया फर्स्ट सेकेंड थर्ड और grace मार्किंग का हम हम लोग यहां पर क्लास बात करेंगे क्लास टेंथ का डिसकस करेंगे और दो चीज हमारा हो जाता है एक हमारा प्रेक्टिकल वाला सब्जेक्ट हो जाता है और एक हमारा नॉन प्रेक्टिकल वाला सब्जेक्ट हो जाता है तो फ्रेक्टिकल नॉन फ्रेक्टिकल क्लास टेंथ हरी क्यों पर डिसकस करते हैं सबसे बहले बात करते हैं क्लास टेंथ का देखो, ख्लास 10 में 40 नमबर का हमारा objective हुआ था, 40 नमबर का हमारा subjective हुआ था और किसी में हमारा internal assessment था और किसी में हमारा practical था आप या तु Literal assessment बोल लिजिए, या पिinen practical बोल लिजिए, तो ये हमारा 20 नमबर का हुआ था यानि 40-40, 80 और 20 यान टोटल मिलाकर 100, ठीक है टोटल मिलाकर 100, यानि देखे class 10 में pass होने के लिए आपको हर एक subject में, यानि हर एक subject का बात कर रहा हूं मैं, ठीक है यानि class 10 में पास होने के लिए एक subject में पास होने के लिए आपको 33 नमर लाना पड़ेगा और देखो भाई class 10 में हमारा total मिला कर अगर tenant कितना भी सै होता है और चो विसे में इसे मात्रा आपको 5 री से में पास करना है अगर आप लोग आपको और पास होना अनिवार यह है यह हूँ अगर इस इस में आपको लाना पड़ेगा 33 नंबर अगर आप Mythical से में 33 नमर करके लिए आते हैं तो आप पास अब 33 से जितना ज्यादा लाएंगे वह आफिक के लिए अच्छा है लेगिन कम से कम 33 नमर तो आपको लाना पड़ेगा 33 नमर कौन-कौन मिला कर तो यह जो objective का जो 40 नमर रहा यह जो subjective का जो 40 नमर रहा और आपका इंटरनल अससमें प्रैक्टिकल का जो भी इस नमर रहा सबको मिला कर सबको मिला कर अगर आप मानिक चलिए objective में ही अगर आपने 33 नमर लेकर आ गया इसमें और छोड़ देते हैं तब भी आपास हो जाएंगे या फिर मानिक चलिए कि आपको subjective में 15 नमर मिल गया अब्जक्टि में सब्जक्ट होता है उताए एक होता है नॉन प्रैक्टिकल वाला तो देखो जो प्रैक्टिकल वाला था ना ये हमारा सतर dots का था और ऑढ़ casino रहा ए couple सब्सकाथा तो इसमें से 35 नमर का हमारा objective था, और 35 नमर का हमारा subjective था, बात clear, और 30 नमर हमारा कहां से था, तो 30 नमर हमारा practical से था, अब देखो non practical वाला, तो 20 नमर तो हमारा internal assessment का था, 20 नमर internal assessment का था, और यह जो 80 नमर था, इसमें से 40 नमर का हमारा objective था, और 40 नमर का हमारा subjective था, बात clear हो तो प्रेक्टिकल वाला का अगर बात करा जाएगा यहां पर परतेग भी सब्सक्राइब का बात हो रहा है इनके हर एक सब्जक्ट में यहां पर बात करते हैं किसी भी एक सब्जक्ट कोई साभी सब्जक्ट भाली जिए जो हमारा प्रेक्टिकल वाला है जैसे कि केमिस्ट्री हमारा 70 नंबर का हुआ था तो देखो भई यह 70 नंबर मेंसे आपको ले कर आना है 23 नंबर कितना लेकर षान हो फॉसस्जलों 20 में चाहाए कि अब बाहने दिया था अगर दोनों मिला कर आपका 23 हो जाता है प्रेक्टिकल बाफ first त्रपने डेंज नहीं तो नहीं तो नहीं है अ Lum स्थे बाद की बाद baik नहीं हो विर कि आपक्तिकलवाले सब्जेक्ट का देखो इन जो सब्जेक्ट था इंधु इक थो नंबर की हुआ तो और 40 नमबर का हमारा सबज्यक्तिव था चा और 40 का ンंबर का सबज्यक्तिव था यह जो असिग निमेर का हुआ था ना इस असिग निम्बर में से आपको ले कराना है सताईस नंबर कितना लेकर आना है कोई दिगत नहीं है ठीक है मतलब यहां पर आपको हर एक सब्वेक्ट में पास होने के लिए मतलब यहां पर नॉन प्रेक्टिकल वाला अगर बात करा जाए तो असी नंबर में इसे आप लोगों को लेकर आना है आप सब्द्र यहां अगर इसे जो आपको एक सब्जक्ट में ज्ंकी है अपको बोलते हैं तो बस आप लोग जान लो कि आप क्लास 12 के इस्ट्रूरेंट हो तो आपका सब्जक्ट में आपको एक सब्जेक्ट में जो सत्र कवा रहता उसमें पास होन्य के लिए क्लाना पड़ेगा त्येज़ी नमबर हितना ilum privacy आपको प्रकार से नमबर आता है तो आप पास हो चाहे आप आम सब्यक्टिव से ले आओ या पिर ब्लोच को मिला Thank you, Jahind.